Hello friends, welcome back to the channel. कैसे हो आप? बढ़िया। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे axis bank के एक को ब्रांडेड Credit Card के बारे में, जो कि है इन पार्टनरशिप विद LIC। इस Credit Card का नाम है LIC Axis bank platinum credit card. ये जो Credit Card बैंक आपको इशू करती है वो बिल्कुल लाइफ टाइम फ्री इशू करती है, मतलब कि आपको इस Credit Card के लिए ना ही कोई ज्वाइनिंग फीस देना है, ना ही इन फ्यूचर कभी भी आपको इस Credit Card के लिए कोई एनुअल चार्जेस देने हैं। एंड आपको इस Credit Card के थ्रू सिर्फ LIC में ही बेनिफिट नहीं मिलेगा, आपको दूसरे जगहों में स्पेंडिंग करने पे वहां पर भी आपको बेनिफिट मिलेगा। सो, आज के वीडियो में हम बात करेंगे इसी Credit Card के बारे में पूरे डिटेल में, जहां सबसे पहले हम बात करेंगे इस Credit Card related fees and charges के बारे में, फिर हम बात करेंगे इस Credit Card related benefits के बारे में, एंड फाइनली बात करेंगे इस Credit Card की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। सो, अगर आप इस Credit Card को लेने का सोच रहे हो तो पहले आप इस वीडियो को एंड तक देख लो, आपको समझ आ जाएगा कि आपको इस Credit Card में क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। एंड अगर आप इस Credit Card को लेने में इंटरेस्टेड हो तो मैंने इस Credit Card का अप्लाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाकर लिंक पे क्लिक करके इस Credit Card को अप्लाई कर सकते हैं। एंड बहुत हाई चांसेस है कि आपका जो Credit Card है वो अप्रूव भी हो जाएगा। सो वीडियो अगर आपको काम की लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं इस credit card related fees and charges के बारे में। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस Credit Card को लेने के लिए आपको ना ही कोई ज्वाइनिंग फीस देना है, ना ही इन फ्यूचर कभी भी आपको कोई एनुअल चार्जेस देने हैं। ये Credit Card आपको बिल्कुल लाइफ टाइम फ्री मिलेगा। लेकिन हर Credit Card में ज्वाइनिंग एंड एनुअल फीस के अलावा भी बहुत सारे चार्जेस होते हैं, जैसे कि कैश एडवांस फीस। तो अगर आप अपने Credit Card का यूज करके अगर आप एटीएम से कैश विड्रॉ कराना चाहोगे तो यहाँ पे आप जितने भी अमाउंट का आप कैश विड्रॉ कराओगे ना, उसका 2.5% या फिर 500 जो भी ज़्यादा होगा वो यहाँ पे आपको पे करना पड़ेगा इस कैश एडवांस फीस। तो मान लो अगर आप अपने Credit Card का यूज करके अगर आप एटीएम से टेन थाउजेंड रुपीज़ अगर आप कैश विड्रॉ कराते हो तो उसका जो 2.5% होगा वो होगा 250, लेकिन यहाँ पे आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करना पड़ेगा। वही मान लो अगर आप अपने Credit Card का यूज करके अगर आप थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का कैश विड्रॉ कराते हो तो उसका जो 2.5% वो होगा वो होगा सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। तो ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ से ज़्यादा है तो यहाँ पे आपको सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ जो है वो आपको पे करना पड़ेगा अगर आप थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का कैश विड्रॉ करते हो अपने Credit Card का यूज़ करके एटीएम से। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि Credit Card का यूज़ करके एटीएम से कैश विड्रॉ करने की कोशिश मत करो, because यहाँ पे जो आपको चार्जेस देने पड़ रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा हैवी हैं। वही हम इस Credit Card के अगर हम रेंट पेमेंट फीस की यहाँ पे हम बात करें कि अगर आप अपने Credit Card का यूज़ करके अगर आप रेंट का पेमेंट करते हो तो यहाँ पे आपका जितना भी रेंट का अमाउंट है ना उसका वन परसेंट आपको पे करना पड़ेगा एज रेंट पेमेंट फीस। वही हम इस Credit Card की अगर हम ओवर लिमिट चार्जेस की यहाँ पे हम बात करें कि बैंक ने आपको आपके Credit Card में जितना भी आपको लिमिट प्रोवाइड किया है, अगर आप अपने लिमिट से ज़्यादा अगर आप स्पेंड कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको 2.5% का जो ओवर लिमिट चार्जेस है वो आपको पे करना पड़ेगा। वही हम इस Credit Card की अगर इंटरेस्ट रेट की बात करें कि मान लो अगर आप अपने Credit Card का जो बिल है वो अगर आप टाइमली नहीं पे करते हो तो यहाँ पे आपका जितना भी अमाउंट ड्यू था ना उसका 3.6 परसेंट आपको पे करना पड़ेगा एज इंटरेस्ट चार्जेस। एंड अगर इसको हम एनुअली कैलकुलेट करें तो 52.86 परसेंट पर एनम का आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा अगर आप बिल को टाइमली नहीं पे करते हो तो। तो यहाँ पे आपको जो इंटरेस्ट लग रहा है वो तो आपको बहुत ज़्यादा लग ही रहा है, साथ ही आपको जो क्रेडिट स्कोर है वो भी बुरी तरह से हैम्पर होता है अगर आप अपने credit card का बिल नहीं टाइमली पे करते हो तो। इसलिए हमेशा अपने credit card का जो बिल है वो बिल्कुल टाइमली पे करो। साथ ही आप जब भी अपने credit card का बिल टाइमली नहीं पे करते हो तो यहाँ पे आपको एक लेट पेमेंट फीस भी चार्ज की जाती है, जहाँ पे अगर आपका अमाउंट ड्यू फाइव हंड्रेड रुपीज या उससे कम का है तो आपको कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। अगर आपका अमाउंट ड्यू फाइव हंड्रेड वन रुपीज से लेके फाइव थाउजेंड के बीच का है तो यहाँ पे आपको फाइव हंड्रेड रुपीज का जो लेट पेमेंट फीस है वो आपको देना पड़ेगा। अगर आपका अमाउंट जो ड्यू है वो फाइव थाउजेंड वन रुपीज से लेके टेन थाउजेंड के बीच का है तो यहाँ पे आपको सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज का जो लेट पेमेंट फीस है वो आपको देना पड़ेगा। वही अगर आपका जो अमाउंट ड्यू है वो टेन थाउजेंड रुपीज से ज्यादा का है तो वहां पे in that case twelve hundred rupees का जो लेट पेमेंट फीस है वो देना पड़ेगा। भैया हमेशा credit card का बिल आप टाइमली पे करो, नहीं तो बिकॉज उसके बाद जो चार्जेस देने पड़ेंगे ना वो बहुत ही ज्यादा हैवी लगते जाएंगे। इस credit card के अगर हम फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शन फीस की यहाँ पे हम बात करें कि अगर आप अपने credit card का यूज करके किसी भी फॉरेन करेंसी में अगर आप ट्रांजैक्शन करेंगे तो जितने भी अमाउंट का आप ट्रांजैक्शन करेंगे ना उसका 3.5 परसेंट आपको पे करना पड़ेगा as foreign currency transaction fees. अब बात करते हैं इस credit card के Benefits के बारे में। तो जैसा कि आपको इस credit card के नाम से ही समझ में आ गया होगा कि आपको इस credit card में जो सबसे ज्यादा बेनिफिट मिलेंगे वो है एलआईसी में स्पेंडिंग्स करने पे। तो आप जब भी अपने credit card का यूज करके एलआईसी का कोई भी पेमेंट करोगे तो यहाँ पे for every hundred rupees spend आपको मिलेंगे टू रिवॉर्ड पॉइंट्स। वहीं अगर आप अपने credit card का यूज करके कोई भी इंटरनेशनल स्पेंडिंग्स करते हो, मतलब इंडिया के बाहर का कोई भी अगर आप स्पेंडिंग्स करते हो तो वहां पर भी हंड्रेड रुपीज स्पेंड करने पे आपको मिलेंगे टू रिवॉर्ड पॉइंट्स। वहीं हम अदर स्पेंडिंग्स की बात करें कि इन जगहों के अलावा, मतलब LIC payment and international spendings के अलावा अगर आप अपने credit card को कहीं पर भी यूज करते हो, चाहे आप किसी भी वेबसाइट में यूज करो, किसी भी एप्लीकेशन में यूज करो, या फिर अगर आप किसी भी लोकल स्टोर में जाके कार्ड को स्वैप वगैरह करके अगर आप स्पेंडिंग करते हो तो यहाँ पर for every hundred rupees spend आपको मिलेगा एक रिवॉर्ड पॉइंट। लेकिन यहाँ पर भी आपको एक चीज ध्यान देना है कि अगर आप अपने credit card का यूज करके अगर आप ई वॉलेट में लोडिंग करते हो, जैसे कि पेटीएम वगैरह में कुछ भी पैसे लोड करते हो, या फिर कहीं भी किसी भी वॉलेट में अगर आप पैसे लोड करते हो, अगर आप अपने credit card का यूज करके फ्यूलिंग कराते हो, या फिर अगर आप कोई भी ईएमआई ट्रांजैक्शन करते हो, तो इन जगहों में स्पेंडिंग करने पे आपको कोई भी रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट बेनिफिट जो आपको इस credit card में मिलेगा वो है इंस्टेंट ईएमआई का बेनिफिट। मान लो अगर आप अपने credit card का यूज करके कोई भी एक ट्रांजैक्शन करते हो जिसकी वैल्यू ट्वेंटी फाइव या उससे ज़्यादा है और आप नहीं चाहते हो कि आप उस अमाउंट को एक बार में पे बैक करो, तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, आप चाहो तो उस अमाउंट को ईजी मंथली इंस्टॉलमेंट्स में भी आप पे बैक कर सकते हो। यहाँ पे जो आपको इंस्टॉलमेंट्स का जो यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है वो है सिक्स मंथ्स का, नाइन मंथ्स का एंड ट्वेल्व मंथ्स का। सो अगर आप एक कोई बड़ा ट्रांजेक्शन करते हो और आप नहीं चाहते हो कि भैया एक बार में पे बैक करें, तो ये वाला बेनिफिट आपके लिए बहुत ज्यादा काम करेगा। अगला बेनिफिट जो आपको इस Credit Card में मिलेगा वो है फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ का बेनिफिट। अगर आप अपने Credit Card का यूज करके इंडिया में किसी भी पेट्रोल पंप में जाके अगर आप फ्यूलिंग कराते हो तो वहां पे एक फ्यूल सरचार्ज है जो कि आपसे चार्ज किया जाता है। लेकिन अगर आपके पास ये वाला Credit Card है और अगर आप इंडिया में किसी भी पेट्रोल पंप में जाके अगर आप फ्यूलिंग कराओगे और अगर आपका ट्रांजैक्शन वैल्यू फोर हंड्रेड रुपीज से लेके फोर थाउजेंड के बीच का होगा तो वहां पे आपको वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ जो है वो आपको मिलेगा और एक मंथ में जो आप मैक्सिमम बेनिफिट ले पाओगे वो होगा फोर हंड्रेड रुपीज तक का। नेक्स्ट बेनिफिट जो आपको इस Credit Card में मिलेगा वो आपके कार्ड के यूजेज को बहुत ज्यादा सिक्योर बना देता है। मान लो अगर आपका Credit Card कभी गुम हो जाता है या फिर चोरी हो जाता है और अगर आपके Credit Card से किसी भी तरह का फ्रॉड ट्रांजैक्शन होता है तो उसके लिए आप बिल्कुल भी लायबल नहीं रहोगे। लेकिन उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे ही आपका कार्ड को कुछ भी होता है, मतलब गुम हो जाता है या फिर चोरी हो जाता है, मतलब कुछ भी होता है, उसके बाद आपको इमीडिएटली बैंक को कॉल करना है और उनको अपने कार्ड का जो लॉस है वो आपको रिपोर्ट करा देना है, उनको बता देना है कि भैया मेरा कार्ड गुम हो गया है या फिर चोरी हो गया है। और उसके बाद अगर आपके कार्ड से किसी भी तरह का फ्रॉड ट्रांजेक्शन होता है तो उसके लिए आपको टेंशन लेने का जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। इस कार्ड के अगर हम नेक्स्ट बेनिफिट की यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे आपके पेट पूजा का भी पूरा ख्याल रखा गया है। आपको मिलेगा अप टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट ऑन डाइनिंग। तो अगर आप Axis Bank के पार्टनर रेस्टोरेंट्स में जाके अगर आप डाइनिंग करते हो और अपने Credit Card से पेमेंट करते हो तो वहां पे आपको मिलेगा अप टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट। तो इंडिया में इनके फोर थाउजेंड से भी ज्यादा इनके पार्टनर रेस्टोरेंट्स हैं। तो नेक्स्ट टाइम जब भी डाइनिंग के लिए जाओ उससे पहले चेक कर लो कौन सा है इनके पार्टनर रेस्टोरेंट और फिर वहीं पर चले जाओ और अप टू ट्वेंटी परसेंट का जो डिस्काउंट है वो अवेल कर लो। कार्ड के अगले बेनिफिट की यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे जो आपको Credit Card इशू किया जाता है वो आता है कॉन्टैक्टलेस फीचर के साथ, जहां पे हर बार Credit Card से पेमेंट करने के टाइम आपको अपने Credit Card को स्वैपिंग मशीन में ना स्वैप करने की जरूरत है ना आपको वहां पे पिन डालने की जरूरत है। आपको सिंपली अपने Credit Card को स्वैपिंग मशीन में एक बार टैप करना है और आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट कि वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। एंड अगर आपको किसी भी Credit Card या फिर डेबिट कार्ड का रिव्यू वीडियो चाहिए तो उस कार्ड का नाम आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, हम आपके लिए उस कार्ड का रिव्यू वीडियो भी लाएंगे। एंड हाँ, अगर अभी तक आपने हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, because वहां पे Credit Card से रिलेटेड जितने भी स्पेशल ऑफर्स आते हैं ना, चाहे कोई भी credit card life time free मिल रहा हो या फिर किसी भी Credit Card में कोई स्पेशल ऑफर आया हो, हम हर चीज वहां पे सबसे पहले अपडेट करते रहते हैं। तो हमारे Telegram Channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लीजिए, बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा आपको।
सो फाइनली अब बात करते हैं इस credit card की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो अगर आप इस credit card को लेना चाहते हो तो आपका जो एज है वो 18 ईयर्स से लेके 70 ईयर्स के बीच का होना चाहिए, आप इंडियन रेसिडेंट होने चाहिए और यहाँ पे आपको चार मेजर डॉक्यूमेंट्स है जिनका आपको रिक्वायरमेंट पड़ सकता है। सबसे पहला हो गया आपके पैन कार्ड का कॉपी, दूसरा हो गया आपका आइडेंटिटी प्रूफ, तीसरा हो गया आपका रेसिडेंस प्रूफ और चौथा हो गया आपका इनकम प्रूफ। अगर आप इस credit card को लेने में इंटरेस्टेड है तो इस credit card का अप्लाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जल्दी से जाके लिंक पे क्लिक करके इस credit card को अप्लाई कर लीजिए, बिकॉज बहुत हाई चांसेस है कि अभी आपका जो credit card है वो अप्रूव भी हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए काम की रही होगी। जल्दी मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।